Hello students, welcome to my channel Mathematics Studies. आज हम B A B S C six semester की book real and complex analysis के चैप्टर थर्ड के एक्सरसाइज थ्री पॉइंट टू का लेक्चर फर्स्ट देखेंगे। तो जैसे हमने थर्ड थ्री पॉइंट वन के अंदर मैंने आपको क्या पढ़ाया था, मैंने आपको इस तरीके के इंटीग्रल्स पढ़ाए थे जिसके अंदर हमारा दो दो बार हमें इंटीग्रेशन करना होता था, जैसे d x d y type से, ठीक है। और मैंने आपको ये चीज़ भी सिखाई थी कि अगर हमारे पास दो टाइप की लिमिट है, एक तो कांस्टेंट है और एक वेरिएबल है, तो हम पहले वेरिएबल लिमिट को सॉल्व करेंगे और फिर कांस्टेंट लिमिट को सॉल्व करेंगे, और दोनों कांस्टेंट है तो हमारी मर्जी है कोई भी पहले बाद में सॉल्व कर लें, उससे कोई दिक्कत नहीं होती। ओके, और ये सारी बातें मैंने आपको कराई थी थ्री पॉइंट वन के अंदर, ठीक है। अगर हमारी लिमिट जैसे इस तरीके की है, वन माइनस जीरो से वन माइनस एक्स और ज़ीरो से वन, तो ऑब्वियसली अगर ये एक्स की फॉर्म में लिमिट है, लिमिट है तो ये किसकी होगी, वाई की लिमिट होगी, और ये फिर एक्स की बची होगी हमारी इस तरीके से, ठीक है। सिमिलरली जो हमारी एक्सरसाइज होगी ना थ्री पॉइंट टू, इसमें कुछ भी अलग कंसेप्ट नहीं है, बिल्कुल सेम एक्सरसाइज है, सिर्फ और सिर्फ एक इंटीग्रल एक्स्ट्रा आ जाएगा, इसको हम क्या बोलेंगे, ट्रिपल इंटीग्रल, जो कि हमारा इस तरीके से होगा, जिसके अंदर हमारे तीन इंटीग्रल्स होंगे d x d y d z type से, ठीक है। अगर इंटीग्रेशन में हमारी वैल्यू ये है ज़ीरो से वन टाइप के लगा लो, ज़ीरो से वन माइनस एक्स लगा लो, और ज़ीरो से one minus x minus y type के लगा लो, तो पक्का ये लिमिट मेरी जेड की होगी। पक्का ये लिमिट क्यों होगी जेड की, क्योंकि इसके अंदर एक्स और वाई है, तो बचा कौन, जेड, तो ये लिमिट होगी मेरी पक्का जेड की। इसमें हमारा क्या बचा, क्योंकि जेड तो हो चुका, इसमें क्या बचा मेरा फिर इसके अलावा वाई, तो लिमिट डी वाई की, और ये फिर क्या बची डी एक्स की लिमिट। मतलब ये इस तरीके से होगा, हम लिमिट को इस तरीके अकॉर्डिंगली हम देखेंगे। अगर यहाँ पे एक्स वाई है तो ये लिमिट जेड की मिलेगी, तो हम डी जेड लगाएंगे पहले। ये लिमिट हमारी किसकी होगी, वाई की होगी, तो हम फिर डी वाई लगाएंगे, और ये फिर एक्स की होगी तो डी एक्स लगाएंगे। तो इस एक्सरसाइज में हमारा यही मेन फंडा है कि तीन इंटीग्रल्स होंगे, d x d y d z होगा, तो इस तरीके से हम इसको कर देंगे सॉल्व। देखो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा इसी तरीके से दे रखा है, वही होना है कि तीन इंटीग्रल दे रखे हैं, इवेल्युएट द इंटीग्रल, इस वैल्यू को इवेल्युएट करना है, f x y z d x d y d z, और ये वैल्यू क्या दे रखी है, ये वैल्यू दे रखी है वन, तो ये इसकी जगह पे हमारा क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। देखो फिर यहाँ पे हम वन लिख देंगे तो क्या होगा, ज़ीरो से वन, ज़ीरो से एक्स, ज़ीरो से one plus x plus y one d x d y d z, ये दे रखा है। लेकिन मुझे पता है ये तो मेरी किसकी लिमिट है, जेड की, क्योंकि इसमें जेड नहीं है तो ये जेड की लिमिट है, तो पहले आएगा मेरा जेड, फिर ये किसकी बचेगी, फिर वाई की होगी, क्योंकि इसमें एक्स है तो ये वाई की लिमिट होगी और ये एक्स की। तो ये हमारा इस तरीके से नहीं होगा, बल्कि ऐसे होगा d z d y d x, ठीक है। और इसकी वैल्यू क्या दे रखी है, वन, तो यहाँ पे वन है, वन इंटू समथिंग तो वही होता है, तो इस वजह से इन्होंने वन नहीं लिखा। ओके, तो अब हमारा ये हो गया। तो अब वही करना है जैसे हमने पहले किया था। पहले अब हम क्या करेंगे, जेड के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करेंगे, तो डी जेड का इंटीग्रेशन हो जाएगा जेड लिमिट ज़ीरो से one plus x plus y, zero से एक्स ज़ीरो से one d y d x as it is, ठीक है। इसमें अपर लिमिट पुट करेंगे माइनस लोअर लिमिट, तो क्या आ जाएगा one plus x plus y, माइनस ज़ीरो तो ज़ीरो से वन, ज़ीरो से x, one plus x plus y into d y into d x. तो हमारी ये टर्म हो गई। अब हम क्या करेंगे, वाई के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करेंगे तो वन का वाई, ये कांस्टेंट है, इसके साथ भी वाई, इसका वाई का y square by two, limit zero से एक्स, ये डी एक्स और ये लिमिट एज it is. इसके अंदर अपर लिमिट पुट करेंगे तो x plus x square plus x square by two और लोअर लिमिट पुट करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, तो इंटू में डी एक्स। अब हम क्या करेंगे, इसका एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर देंगे। तो ये हमारा जब हम इसका एक्स ओके पहले इन्होंने इन दोनों को ऐड कर रखा है तो three by two x square हो गया। उसके बाद एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करेंगे तो एक्स स्क्वायर बाई टू, इसका क्या हो जाएगा एक्स क्यूब बाई थ्री और थ्री से थ्री कैंसिल तो बाई में टू बच जाएगा, लिमिट ज़ीरो से वन, वन पुट करेंगे तो one by two plus one by two वो क्या हो जाएगा वन और माइनस में ज़ीरो तो क्या आ गया वन आ गया। And this is our required answer. Okay, अब हम करेंगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी तरीके का, लिमिट ज़ीरो से वन, ज़ीरो से वन माइनस एक्स, ज़ीरो से one minus x minus y दे रखी है। और अब की बार ये लिमिट डी जेड के तो डी जेड पहले फिर डी वाई डी एक्स, अब की बार इन्होंने सही लिख रखा है तो दिक्कत नहीं है कुछ भी, ठीक है। ये एक्स वाई जेड है हमारा, d z d y d x इस तरीके से हमारा हो गया। ओके, ज़ीरो से वन, ज़ीरो से वन माइनस एक्स ये हो गया। अब क्योंकि डी जेड है तो जेड के रिस्पेक्ट में हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन कर देंगे तो जेड के रिस्पेक्ट में करेंगे तो क्या हो जाएगा, क्योंकि एक्स वाई कांस्टेंट है जेड के रिस्पेक्ट टाइम तो, तो फिर क्या हो जाएगा z square by two, zero से one minus x minus y d y d x. अब अपर लिमिट पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये एक्स वाई बाई ये टू कॉन्स्टेंट था ये बाहर आ गया, इसमें अपर लिमिट पुट करेंगे तो one minus x minus y का स्क्वायर माइनस ज़ीरो, तो ज़ीरो नहीं लिखा है तो डी वाई डी एक्स ये हो गया। ओके, ज़ीरो से वन, ज़ीरो से one minus x, x y upon two, इसका स्क्वायर ओपन इस तरीके से कर रखा है, जैसे ये, ये है ना one minus x minus y, तो इसको तो एक टर्म मान ली और इसको दूसरी टर्म मान ली, उसका स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर प्लस इसका square minus two into this into this, तो क्या हो जाएगा वन माइनस एक्स का square plus y square minus of two into one minus x into y, ये डी वाई और ये डी एक्स इस तरीके से ले लिया। उसके बाद हमने क्या किया, इसके अंदर इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ अलग से, तो हम इसके साथ करेंगे तो हमारा क्या जाएगा x by two one minus x square into y. फिर हमने क्या किया है यहाँ पे इसकी मल्टीप्लाई करी है इसके साथ, उसमें हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, ओके, तो आप चाहें तो इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ इसकी पूरी की मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि हमें अभी के लिए ना सिर्फ और सिर्फ वाई के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करना है तो वाई वाई को हम अंदर लेके गए हैं मल्टीप्लाई में, तो ये वाई आ गया, इसकी वाई के साथ करेंगे तो वाई क्यूब आ जाएगा और यहाँ पे वाई स्क्वायर आ जाएगा, d y d x, x by two इन्होंने बाहर ही रखा, पूरी बड़ी ब्रैकेट के बाहर है, ये एक्स बाई टू हो गया। उसके बाद हमें क्या करना है, वाई के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर देना, तो one minus x square constant है, वाई का y square by two, y cube का वाई फोर बाई फोर, ये कांस्टेंट है y cube by three, limit zero से वन माइनस एक्स, ये डी एक्स और ये लिमिट।
अब हमें क्या करना, अपर लिमिट पुट करनी है माइनस लोअर लिमिट। तो अपर लिमिट पुट करेंगे तो देखो वन माइनस एक्स पुट करेंगे उसका स्क्वायर, और एक ऑलरेडी स्क्वायर है तो पावर फोर हो जाएगी और बाई में टू, ये भी पावर फोर बाई में फोर और माइनस में टू इंटू ये इसकी पावर वन है और इसकी पावर तीन हो जाएगी, तीन और एक चार, तो वन माइनस एक्स की power four minus three, zero put करेंगे तो यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, तो जीरो तो लिखा नहीं, वो डी एक्स हो गया। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे जब हम इसका एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो हमारा ये क्या आ जाएगा, यहाँ पे इसका एलसीएम आ जाएगा ट्वेल्व। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे वन बच जाएगा, तो वन माइनस एक्स की पावर फोर और डी एक्स हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पे ये ट्वेल्व टू जो ट्वेंटी फोर, तो वन बाई ट्वेंटी फोर बाहर आ गया, जीरो से one x into one minus x की पावर फोर डी एक्स। ताकि हम इसका इंटीग्रेशन ईजीली सॉल्व कर पाएँ तो हम इसको इसके जैसा बनाने की कोशिश करेंगे। तो हम क्या करेंगे, इसके अंदर वन ऐड और सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो वन ऐड और वन सब्ट्रैक्ट करा तो हमारी ये टर्म बनी, लेकिन अभी भी ये कुछ सेम टाइप का नहीं होता, इसमें से माइनस और कॉमन ले लेंगे तो एक्स माइनस वन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा one minus x minus one into one minus x की पावर फोर। अब इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ अलग से करेंगे और इसकी इसके साथ अलग से करेंगे। देखो इन्होंने यही कर रखा है, डायरेक्ट नेक्स्ट स्टेप में ये हो गया। अब इसकी मल्टीप्लाई जब इसके साथ करेंगे तो वन माइनस एक्स की power four minus one minus x की पावर फाइव डी एक्स हो गया। अब इसका इंटीग्रेशन कर देना एक्स के रिस्पेक्ट में, तो वन माइनस एक्स की पावर फाइव और नीचे क्या भी आएगा इसका डेरिवेटिव जो कि क्या है माइनस वन है और इंटू में पावर फाइव, तो वन माइनस एक्स इसमें भी क्या आएगा माइनस आएगा, लेकिन ये माइनस था तो माइनस माइनस प्लस हो गया, और बाई में सिक्स लिमिट जीरो से वन, जब वन पुट करेंगे तो ऐसे हो जाएगा और जीरो पुट करेंगे तो वन पुट किया तो वन माइनस वन और वन माइनस वन जीरो आ गया, जब जीरो पुट किया तो वन अप माइनस माइनस प्लस हो गया होगा तो वन बाई फाइव और माइनस वन बाई सिक्स, और इसको सॉल्व करा तो वन बाई सेवन ट्वेंटी हमारा आ गया। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, evaluate the triple integral x plus y plus z d x d y d z over the tetrahedron bounded by the plane x equal to 0, y equal to 0, z equal to 0 and x plus y plus z equal to 1. तो अब की बार हमें ये दे रखे हैं कि ये zero y zero z zero और ये दे रखा है कि इसके अंदर बाउंडेड है, बाउंडेड मतलब इससे less than equal to type से हम लेंगे कि x plus y plus z less than equal to one, x की value greater than equal to zero, y की value greater than equal to zero, z की value greater than equal to zero. अब इससे हम लिमिट किस तरीके से निकालते हैं, जैसे हमने पिछले एक्सरसाइज में किया था, सिमिलर हम यहाँ पे भी करेंगे। अब हमें यहाँ क्या दे रखा है, x plus y plus z less than equal to one, y plus z less than equal to one. तो हम पहले क्या करेंगे, यहाँ से z के लिए लिमिट निकालेंगे। तो z के लिए जब हम लिमिट निकालेंगे तो क्या आ जाएगी, one minus x minus y आ गया। ठीक है, अब जब मैं y की वैल्यू निकालूंगी तो मैंने आपको सिखा रखा है, तो हम क्या करेंगे, z को जीरो रख लेंगे या फिर z को छिपा लेंगे। तो फिर y की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरी, less than equal to one minus x. तो y क्या आ गई, वन माइनस एक्स। फिर जब हम x की निकालेंगे तो y और z दोनों को छिपा लेंगे, तो x की वैल्यू क्या आ गई, less than equal to one.
जो इन्होंने ये एक्स वाई जेड हैं वो सारे के सारे greater than zero greater than zero greater than zero दे रखे थे। तो एक्स की लिमिट आ गई ज़ीरो से वन, वाई की लिमिट आ गई वन ज़ीरो से वन माइनस एक्स और जेड की लिमिट आ गई वन ज़ीरो से one minus x minus y. तो ये इस तरीके से हमने लिमिट निकाल ली इसकी। ओके, उसके बाद फिर हमने लिमिट तो निकाल ली। अब ज़ीरो से वन, ज़ीरो से वन माइनस एक्स, ज़ीरो से one minus x minus y put कर दी, x plus y plus z d x d y d z हमारा हो गया। उसके बाद फिर से सिंपल इंटीग्रेशन सॉल्व करना है इसका। तो क्या करेंगे, जेड के रिस्पेक्ट में इसका इसकी पावर टू और बाई में टू, लिमिट ज़ीरो से one minus x minus y d y d x, zero से वन, ज़ीरो से वन माइनस एक्स, इसमें अपर लिमिट पुट कर देंगे माइनस लोअर लिमिट पुट कर देंगे डी वाई डी एक्स। जब अपर लिमिट पुट किया तो जेड की जगह one minus x minus y और जीरो पुट किया तो एक्स प्लस वाई, एक्स से एक्स कैंसिल, वाई से वाई कैंसिल, तो ये क्या हो गया यहाँ पे वन बाई टू जो कॉन्स्टेंट था वो बाहर लिख लिया, ये हो गया हमारा one minus x plus y का square d y d x. अब हम क्या करेंगे, वाई के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन वन का वाई के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन वाई, इसका एक्स प्लस वाई की cube by three, limit zero से one minus x d x. अब हम इसमें अपर लिमिट पुट करेंगे, वाई की जगह one minus x minus of x plus one minus x की क्यूब बाय थ्री, माइनस में फिर ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा minus minus plus x cube by three और डी एक्स हमारा ये हो जाएगा वन बाई टू ज़ीरो से one, one minus x, x से x cancel, one by three, one की क्यूब तो वन ही होगा ना, तो one by three plus x cube by three d x. अब हम क्या करेंगे इसका one minus one by three two by three minus of x plus x cube by three, ये होगा इसका एक्स के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर देंगे two by three x, x का x square by two plus x four by twelve, limit zero से one, upper limit minus lower limit, और हमारा आंसर इस तरीके से आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा सिमिलर टाइप का है, जिसके अंदर हमें क्या दे रखा है, ये दे रखा है कि हमारा इंटीग्रेशन इस टाइप का, इसकी जो रीज़न है हमें ये दे रखा है limit x square plus y square plus z square less than equal to one, z की five plus z d x d y d z. अभी हम लिमिट बिल्कुल सिमिलर तरीके से जैसे मैंने आपको पहले सिखाई थी, इसमें भी मैं वैसे ही कराऊंगी आपको। क्या दे रखा है x square plus y square plus z square, x square plus y square plus z square less than equal to one है, ठीक है। तो पहले हम निकालेंगे किसकी लिमिट, जेड की। जेड की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आएगा, one minus x square minus y square. अब यहाँ पे तो जैसे सिंपल वैल्यू थी, यहाँ पे क्या स्क्वायर है, तो स्क्वायर होगा तो हमारे किस तरीके से आएगा, इसका अंडर रूट हो जाएगा वन माइनस, जैसे अगर मेरा x square equal to four होता है तो एक्स की वैल्यू मेरी प्लस माइनस टू नहीं आती है, मतलब एक्स की वैल्यू मेरी माइनस टू और टू के बीच में होती है, ठीक है। सिमिलर अगर यहाँ पे अंडर रूट करेंगे तो ये भी हमारी नेगेटिव पॉजिटिव के बीच में होगी, तो one minus x square minus y square और ये minus of one minus x square minus y square, इस तरीके से वैल्यू होंगी, ठीक है। उसके बाद अगर मुझे अब फिर अगर मुझे वाई की वैल्यू निकालनी है तो जेड छिपा लेंगे और ये क्या हो जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो वाई की value y square less than equal to one minus x square, y की वैल्यू क्या आ जाएगी फिर Minus of under root one minus x square और under root one minus x square, ठीक है। और जब मुझे एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकालनी तो वाई और जेड दोनों छिपा लेंगे, तो एक्स स्क्वायर की value less than equal to one आ गई। तो एक्स की वैल्यू किसके बीच में आ गई, माइनस वन और वन के बीच में। एक्स की वैल्यू माइनस वन और वन के बीच में, वाई की वैल्यू हमारी आई under root of one minus x square से वन माइनस एक्स स्क्वायर के बीच में, और जेड की वैल्यू हमारी आई है इसके बीच में। तो इस तरीके से मैंने आपको निकाल के दिखा दी, ठीक है। तो ये हो गई हमारी लिमिट, लिमिट हमने यहाँ पे रख दी है, ये d z d y d x हो गया और ये हो गया। अब हमें इसका करना है सिंपल इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन करेंगे तो जेड की सिक्स बाई सिक्स और जेड का स्क्वायर बाई टू और लिमिट फिर हम इसके अंदर ये वाली पुट कर देंगे, ठीक है। आप इस तरीके से करना चाहें तो इस तरीके से करते हैं, फिर सॉल्व करते करते आपका कहीं आंसर ज़ीरो आ जाएगा। लेकिन जब चैप्टर की स्टार्टिंग हुई थी ना, तो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि अगर आपकी लिमिट इस तरीके से हो ना, माइनस ए से ए और function f x d x है, ठीक है, तो आपको ये चेक करना है कि जो फंक्शन है वो इवन है या ओड है। अगर फंक्शन इवन है तो हम वहाँ पे ये कर देंगे टू इंटू ज़ीरो से a f x d x, और अगर फंक्शन ओड है तो डायरेक्ट इस इंटीग्रेशन का आंसर क्या हो जाएगा, ज़ीरो। ये सिखाई थी मैंने आपको बात, ठीक है, बिल्कुल पहले ही लेक्चर के अंदर बताई थी ये वाली बात, ठीक है। यहाँ पे जो हमारा फंक्शन है, देखो यही टाइप की लिमिट है, माइनस ए से ए, मतलब यहाँ माइनस वही तो वैल्यू माइनस की, वही वैल्यू प्लस की है। और ये जो इंटी जो हमारी फंक्शन है वो किस तरीके का, ये भी ओड फंक्शन है, जेड की पावर फाइव है ओड, जेड की पावर वन है वो भी ओड, तो फंक्शन भी हमारा ओड है, लिमिट भी माइनस ए से ए टाइप की है, तो इसका इंटीग्रेशन का आंसर डायरेक्ट हमें पता है क्या होगा, ज़ीरो। तो इसका आंसर क्या आएगा हमारा, ज़ीरो आएगा। यही बात यहाँ पे लिख रखी है। पहले तो इन्होंने ओड फंक्शन बना के दिखाया है कि जेड की जगह अगर हम माइनस जेड रिप्लेस करते हैं तो minus of f h z आ जाता है, ये बात मैंने आपको बता रखी है। और अगर एफ जेड था, एफ ऑफ माइनस जेड था और माइनस ऑफ एफ जेड आ गया, तो उस तरीके का फंक्शन कौन सा फंक्शन होता है, ओड। और एफ ऑफ माइनस जेड था और एफ ऑफ जेड आ गया तो वो हमारा फंक्शन इवन होता है। लेकिन अगर माइनस बाहर आ गया तो वो ओड फंक्शन होता है, इसमें माइनस बाहर आ गया। अगर हमने जेड की जगह माइनस जेड पुट करके देखा तो माइनस बाहर आ गया, तो ओड फंक्शन और ओड फंक्शन है तो आंसर ज़ीरो हो जाएगा। तो इस पूरे का आंसर क्या हो गया, ज़ीरो हो गया, ठीक है। उसके बाद है हमारा ये वाला क्वेश्चन जिसमें इन्होंने, जो कि बहुत ईजी है, ये क्या बोल रखा है कि जो कि इम्पोर्टेंट भी नहीं है इतना। अ क्यूब है साइड्स ऑफ लेंथ फोर, एक क्यूब है हमारे पास, उसकी लेंथ फोर है, मतलब उसकी साइड की लेंथ फोर है। तो जो क्यूब है हमारी उसकी सारी की सारी साइड सेम होंगी, इसका मतलब हर एक साइड की लेंथ कितनी है, चार है, इसकी भी, इसकी भी, इसकी भी, सारी लेंथ की साइड चार है। उसके बाद क्या बोल रखा है कि let one corner be at the origin and adjacent corner be on the positive x y and z axis, ठीक है। एक कॉर्नर तो ओरिजिन होगा, बाकी x axis y axis z axis होंगी। If the cube density is proportional to the distance from the x y plane, find its mass. Cube density is proportional, to the X Y plane. ठीक है, क्या बोल रखा है, the cube, if the cube density is proportional to the distance from the X Y plane. X Y plane से डिस्टेंस क्या होगा हमारा, जेड होगा। ये प्लेन है, ठीक है, प्लेन है, उससे अगर हम डिस्टेंस देखेंगे तो हम किस फॉर्म में देखेंगे, जेड की टर्म में देखेंगे। हमारे पास कोई भी एक्स वाई का प्लेन है तो अगर हम उससे डिस्टेंस देखेंगे तो वो जेड के थ्रू देखेंगे, ठीक है, तो ये जेड हो गया। इन्होंने क्या बोला है कि जो डेंसिटी है ना, डेंसिटी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है हमारे डिस्टेंस एक्स वाई के प्लेन से। तो जो डेंसिटी है वो मैंने मान ली, डेंसिटी ऑफ the cube है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, लिख देना डेंसिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एक्स वाई प्लेन के डिस्टेंस से, जो कि क्या होगा, जेड की फॉर्म में होगा, ठीक है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के साइन को, प्रोपोर्शनैलिटी को हटाने के लिए हम क्या करते हैं, कांस्टेंट लगाते हैं, तो वो किसके इक्वल आ गया, कांस्टेंट हमने ले लिया के इंटू जेड के इक्वल हो गया। तो इन्होंने यही लिख रखा है कि as density of the cube is proportional to the distance from the X Y plane, तो density of the cube equal to K Z हो जाएगा, क्योंकि डेंसिटी इन्होंने डायरेक्टली प्रोपोर्शनल दे रखी है इसके जेड के, तो density equal to K Z हो गया, क्योंकि के हमारा क्या है, कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी, तो D equal to K Z हो गया, ठीक है। तो इन्होंने यही बोल रखा था के जेड और वॉल्यूम है तो इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। तो और हर एक जो हमारी लेंथ है, जो क्यूब की साइड की लेंथ है वो क्या है, फोर है, तो ज़ीरो से फोर, ज़ीरो से फोर, ज़ीरो से फोर, यहाँ पे K Z D X D Y D Z, simple integration solve कर देंगे आप। इसको सॉल्व करते करते हमारा ये आ जाएगा वन, वन ट्वेंटी एट के, ठीक है। अगर हम के की वैल्यू अगर अपनी मर्जी से अगर हम वन ले ले तो ये वन ट्वेंटी एट हो गया, बाकी टू ले सकते हैं, थ्री ले सकते हैं, क्योंकि कांस्टेंट है कुछ भी वैल्यू हो सकती है। जनरली अगर वन लेके दिखाना तो आप दिखा दें, वरना इतना क्वेश्चन भी सही है। ओके, इससे रिलेटेड जो एक्सरसाइज के क्वेश्चन अब हम वो देख लेते हैं। अभी तक देखो जो ये क्वेश्चन है ऐसा कुछ नहीं है इसमें समझाने लायक, तो आप देख लेंगे ये क्वेश्चन बिल्कुल ईजी है। ये वाला भी सिंपल इंटीग्रेशन करना है इसमें भी, इसमें बस ये है लॉग जेड इंटू वन करना पड़ता है जब हम इंटीग्रेशन करते हैं, तो first function as it is, second का इंटीग्रेशन वो वाला रूल अप्लाई करके सिंपल हमें इसमें इंटीग्रेशन करना है, तो आप कर लेंगे इस तरीके से। सिमिलर हमारे इसमें बिल्कुल सिंपल इंटीग्रेशन है तो आप कर लेंगे इस तरीके से। The next question है इसमें हमारा, देखो ये बता दूं मैं, ज़ीरो से वन जैसे ज़ीरो से one minus x square, zero से one minus x square minus y D x D Y D, D Z upon मतलब under root of one minus x square minus y square Z square, ठीक है। इसमें जेड है तो इसमें एक्स वाई है तो ये जेड की लिमिट होगी, पहले डी जेड आएगा फिर डी वाई डी एक्स, और ये इस तरीके से हमने लिख दिया अंडर रूट ऑफ। उसके बाद इसको जो अगर हम इस सॉल्व करना तो हम इसका अंडर रूट और इसका स्क्वायर ले लेंगे। ऐसा क्यों किया है, क्योंकि फिर मुझे पता है डायरेक्ट साइन का फॉर्मूला बन जाएगा इस वजह से। तो बस इसमें यही लगता है कि इसका अंडर रूट का स्क्वायर ले लेंगे ताकि साइन का फॉर्मूला बन जाए, और फिर इसको सिंपल सॉल्व कर देंगे।
तो हमारा इस तरीके से यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद ये वाला फॉर्मूला हमने पढ़ रखा है ट्वेल्थ क्लास में, ये वाला अप्लाई कर देंगे तो हमारा इस तरीके से हो जाएगा। इन क्वेश्चन के अंदर अभी तक कुछ ऐसा नहीं आया जिसमें हमें लिमिट खुद से बनानी पड़ी हो, तो सिंपल इंटीग्रेशन है तो ये आप कर सकते हैं। तो ये इस तरीके से हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसमें हमें लिमिट बनानी है, तो इसकी लिमिट क्या होगी, पहले हम जेड की वैल्यू देखेंगे, वो क्या होगी, one minus x minus y. फिर हम जेड को छिपाएंगे, वाई की वैल्यू क्या होगी, less than equal to one minus x. फिर वाई जेड को छिपाएंगे तो लेस देन वन होगी, और एक्स की value greater than zero, Y की value greater than zero, Z की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है। तो इस तरीके से हम ले लेंगे। और क्यों है जीरो, क्योंकि टेट्राहेड्रॉन में होती है, इस वजह से, ठीक है। तो ये इस तरीके से हमारी लिमिट हो गई है। उसके बाद हम इसको सिंपल सॉल्व कर देंगे इस तरीके से, बीटा फंक्शन की हेल्प से सॉल्व कर रखा, फिर तो बिल्कुल ही ईजी हो जाएगा और भी ज़्यादा। उसके बाद ये क्वेश्चन हमारा, ये भी बिल्कुल ईजी है, इसमें कुछ नहीं है। इसके एग्जाम्पल थे थोड़े अलग। 3.2 आपको ज़्यादा इजी लगेगी क्योंकि 3.1 आपने पूरी कर ली है। ओके, अब जो आ-, आगे वाले क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज के, वो आपके जो नेक्स्ट एग्जांपल्स हैं उनसे रिलेटेड है, तो वो हम करेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you guys for watching my video. Please do like and subscribe to my channel. Thank you so much.